हाँ गधी क्या कर रही थी एड़ी भागल राखी सावंद पॉटी माउथ राखी सावंद अशलील घटिया जलील घिनोनी बद्जात बद्दिमाग राखी सावंद तेरे पास सबूत है ना पुलिस सेशन जाना कंपलेंड लिखा पुरूफ दिखा तेरे को डंडे मार के भग आप लगा के बाल में वीग लगा के जाती है पुलिस ने भी ब़े बाबा निकल यहां से ए तरे पास कोई प्रूफ नहीं कुछ नहीं मीडिया लेकर पहुच जाती है इदर और पुलिस बाहर डंडे मार के बगा देती बहुआरद जाकी मेडिया के सामने रोती है पुलिस कि मेरे एक सेलिपेटी की जाद ऐसा हो रहा है तो नारूमल लोगों की जाद कैसा होगा hesawnत मीडिया के सामने कर कहने लगी कि पुलीस ने शेलेंट छोपडा का बयान लेने से इनकार किया उसने बताया कि क्यूंकि उसके भाई नीटू आरोपी साज़त खान निर्दोश हैं इसलिए पुलीस ने शर्दिन चोपरा का बयान लेने से इंकार किया उसकी इस बात में जरा भी सचाई नहीं है जैसे कि मैंने पहले कहा 29 ओक्टोबर की रात लगभग आठ बजे के आसपास PSI मेगा मैम ने मेरा बयान दर्ज किया मेरे पास पुलीस कंप्लेंट की कॉपी है जो मैं आप सब को कुछ दिर में दिखाऊंगी यह गंदगी सरलिन चोपडा इसको बड़ी गाड़ी चाहिए गलत काम करने है प्रस्टिशन करना है बड़ा घर चाहिए प्रस्टिशन करना है जेवर चाहिए बैंक में धेर सारा पैसा चाहिए लोगों को रुम में बुलाके गुपरो कैमरा रखके गंदगी करके आप समझ रहे हो मतलब रुम में बुलाके क्या होता है मालू मैं न वो सब करके फिर वीडियो बनाके हर आदमी को ब्लाक मेल करती है अरे शेरलिन चोपरा तो पॉर्ण स्टार है अरे वो तो वैशिया है अरे वो तो ये है अरे वो तो वो है आप सब को बता दूं कि राखी सावन्त जो एक बद्जात और बद्दिमाग औरत है उसका मोडस ओपरांडी है क्या लाक्शरी होटेल्स में जाकर प्राइवेट इवेंट्स करना और करवाना ये है उसका मोडस ओपरांडी और क्या करती है वो जिन्दगी में आए दिन सब्सक्रिप्शन पर बॉइफ्रेंड और हस्बेंड बनाती है उन्हें लूट लूट के कंगाल बना कर छोड़ती है ये है उसके जीने का तरीका हम सब जानते हैं कि वो एक नंबर की भीक मंगी है जूट मूट का ड्रामा करके लोगों से भीक मांग कर अपना किस खान के टुड़ों पर पल रही है यह हम सब जानते हैं आज तक तो मैंने किसी को लूटा नहीं मेरे बॉइफ्रेंड्स हो या मेरे हस्बर्ड हो आज तक मैंने सारे पैसे कर्च किये मेरी सारी प्रॉपर्टी मैंने ही दिया है मैंने तो आज तक किसी को लूटा नहीं अ मेरे पास तो एक जेवर भी नहीं होगा। एक जेवर भी नहीं होगा। और मैं इसको क्यों बताओं मेरे पास क्या है क्या नहीं। मेरे पास तो आप देख सकते हो एक कार है। वो भी मेरी महनत की खमाई की कार है। और ये कौन होती है। मैं दस हजबन्ड करूँ तो कौन माननिया श्री एकनाथ शिंडे सर के लिए उसमें मैंने लिखा कि सर मैं आपकी बेटी हूँ मैं आपकी बेहन हूँ ना सिर्फ मेरे साथ बल्कि कई महिलाओं के साथ गलत हो रहा है और हमारा जो आरूपी है जो मोलेस्टर है वो कहीं और नहीं बलकि बिग बॉस के घर में आराम फर्मा रहा है तो सर मेरी गुजारिश है आपसे कि प्लीज आप हम पीड़ित महिलाओं को इनसाफ दिलाएं बहुत जल्द मैं जाने वाली हूँ माननिय मुख्यमंत्री जी से मिलने के लिए माननिय राजयपाल जी से मिलने के लिए तो यह साड़ी पहन के महिला कार्य करता हो का अब सीम को लगेगा कि महिला या रही है तो अपन्मेंट देंगे अब यह जाएगी अंदर सीम का नंबर लेगी एकनाथ शिंदे जी का प्रशची वर्निंग देते हे मातारी ला भेटों नका शरली ओपड़ा मातारी ला भेटों नका तुम्हीं नम्बर गिंगार तुम मिलोगे तुमारा नमबर लहीगी फिर आवसा नजिए नजिए शर्णिए नाए यह तर्मेरा घर्मेक फ़ंक्शन है ऐसा करके कैंबरा गु वस्तर उतार के पॉन फिल्म कर सकता है वो कितना गिर सकता है वो कितना गिर सकता है आब अगर कोई महीला वस्तरहीन होकर सडक पर चल रही होती है इसका मतलब यह नहीं है कि वो रजामंध है इसका मतलब यह नहीं है कि कोई भी पुरुश या कोई भी इनसान उसको हाथ लगा सकता है या छेड़ सकता है हमें ये समझना चाहिए कि nudity does not tantamount to consent जिस्म के नुमाईश करना रजामंद होना नहीं होता है लेकिन क्योंकि ये लोग अनपढ हैं गवार हैं जाहिल हैं इसलिए ये लोग इस तरह के टिपणियां हर आए दिन करते लिए रहते हैं तो मैंने उसके सामने ये सवाल रखा कि वो अपने fans को दर्शकों को, media को क्यूं नहीं बताना चाह रही है कि उन video's के नुर्देशक और निर्माता कौन हैं वो बताए वो अधी अधूरी जानकारी क्यों दे रही है वो पूरी जानकारी क्यों नहीं देना चाह रही है वो बताए खुल कर बताए कि जिस वीडियोज का वो जिक्र कर रही है उन वीडियोज के निर्देशक निर्माता कोई और नहीं बलकि उसके भाई सहब राशकुंद्रा और उनकी श्रीमती तिरे पर कन पट्टी के बंदुक रखे कराया था तेरे कर बंदूक रखे बोला था कपड़े निकाल चॉकलेट डाल बॉड़ी पे हां कर हनी डाल बॉड़ी पे आ आ कर हां झाल